Welcome back to my YouTube family और आज हम बनाने वाले हैं Macaroni Pasta. इसको बनाने के लिए हमने मैक्रोनी ली है दो कप और उनको पानी में डाल करके उबाल लिया है। सेवेंटी परसेंट हमें इन पक पकाना है। उसके बाद हमें गैस ऑफ़ करके इनको छान कर ठंडे पानी से अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है, जिससे ये ज़्यादा पके नहीं या गले नहीं। उसके बाद हमें कुछ पास्ता में डालने के लिए सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी, वो हमने यहाँ पर काट करके और इकट्ठी करके रख ली है। कढ़ाई में दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डालकर गर्म करेंगे। तेल गर्म होगा, तीन चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन डालेंगे। लहसुन को कट काट सुनहरा होने तक हमें इसे भूनना है। उसके बाद हम उसमें एक कटा हुआ शिमला मिर्च और दो कटी हुई बारीक प्याज डाल देंगे और उसको भी हमें मुलायम होने तक पकाना है। धीरे धीरे आँच पे हम इनको पकाएँगे। उसके बाद एक कटोरी बारीक कटी हुई पत्ता गोभी और तीन से चार हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च अपने स्वाद के अनुसार आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना तीखा खाते हैं उस हिसाब से डाल दें, क्योंकि आगे इसमें सॉसेस भी जाएँगी। यहाँ पर हमने नमक स्वाद के अनुसार डाला है, जिससे जो सब्ज़ियाँ हैं वो जल्दी पक जाएँगी और इनका हमें क्रंच नहीं हटाना है, इनका जो कच्चापन है उसको हटाना है, इतना हमको, हमें इनको फ्राई करना है। उसके बाद एक चम्मच डार्क सोया सॉस और दो चम्मच ग्रीन चिली सॉस, एक चम्मच रेड चिली सॉस डालेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम दो से तीन चम्मच वाइट विनेगर डालेंगे, कुकिंग विनेगर जो आता है उसको डालेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर एक चम्मच पास्ता सॉस डालेंगे, अगर आपके पास है तो डालें, अगर नहीं है तो स्किप कर दें। उसके बाद हम उबली हुई माइक्रोनी डालेंगे और इसको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, जिससे जो सब्जियाँ हैं, मसाले हैं, वो सॉसेस हैं, वो अच्छी तरह से माइक्रोनी में मिल जाएँ। और गैस का फ्लेम हमें लो रखना है, लो से मीडियम रखें, हाई ना करें वरना फिर जल जाएगा। यहाँ पर तीन से चार चम्मच टोमेटो केचप डाला है। आप यहाँ पर टोमेटो केचप का यूज़ ना करके यहाँ पर आप कटे हुए टमाटर भी डाल सकते हैं आप सब्जियों के साथ में। अगर नहीं डालना है तो आप टोमेटो केचप डाल करके उसे तेज़ आंच करके हमें दो से तीन मिनट पकाना है। हमारा Macaroni Pasta बनकर तैयार है। Thanks for watching.